डेली, वीकली और मंथली Rashifal के साथ साथ Jyotish, वास्तु, मंत्र आदि से जुड़ी वीडियोस रेगुलरली पाने के लिए चैनल को अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल नोटिफिकेशन पे भी क्लिक कीजिए ताकि नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय पर मिल जाए।
ओम गणेशाय नमः, ओम नमः शिवाय। मैं निखिल ज्योतिषाचार्य आप सभी का मेरे चैनल पर पुनः स्वागत करता हूं। आशा करता हूं आप सभी स्वस्थ होंगे, महादेव की कृपा आप सभी पर सदैव बनी रहे। ये वीडियो है 14 April 2023 शुक्रवार यानी कि फ्राइडे के दैनिक Rashifal के बारे में। सामान्य विश्लेषण होता है, आपकी गाइडेंस के लिए Rashifal दिया जाता है और आपकी सुविधा के लिए Rashifal एक दिन पहले प्रदर्शित होता है। हर राशि के साथ दिन का उपाय भी बताया जाता है। Rashifal पर चलेंगे, लेकिन एक बार उससे पहले दिन के पंचांग पर संक्षिप्त से नजर डाल लें। पंचांग की तरफ बढ़ने से पहले सभी से रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में जय लक्ष्मी माता अवश्य लिख के जाइएगा। पंचांग इस तरह से है। तिथि नवमी, नक्षत्र उत्तराषाढ़, योग सिद्ध, करण तैतला, वार रहेगा शुक्रवार और कृष्ण पक्ष चल रहा है। सूर्य महाराज 5:58 AM पे उदय होकर अस्त होंगे 6:47 PM पर। चंद्रमा मकर में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उत्तराषाढ़। सूर्य महाराज मीन में रहेंगे, नक्षत्र रहेगा उनका रेवती। विशेष मुहूर्त ब्रह्म मुहूर्त 4:29 AM से 5:13 AM, Abhijit मुहूर्त 11:57 AM से 12:48 PM और अमृत काल 9:54 PM से 11:24 PM। अशुभ मुहूर्त राहु काल 10:46 AM से 12:22 PM और गुलिक काल 7:34 AM से 9:10 AM। इन दोनों ही अशुभ मुहूर्तों में यदि आपको घर से निकलना है तो एक बार दुर्गा चालीसा का पाठ करके ही घर से निकलिएगा। तो ये था पंचांग। चलेंगे हम Rashifal की तरफ और शुरुआत करेंगे मेष के साथ। मेष, थोड़ा सा धैर्य रखिएगा, थोड़ा सा अपने आप को शांत रखिएगा, क्योंकि आज ये दिन ऐसा है कि अशांत मन रहेगा, गुस्सा रहेगा और इमोशनली इम्बैलेंस रहेगा। आने वाले समय में, बल्कि 14 तारीख का Rashifal है तो 14 तारीख को ही आपकी राशि में बहुत सारा परिवर्तन होने वाला है, क्योंकि सूर्य आ जाएंगे, ग्रहण योग बन जाएगा। तो ये एक ट्रांसफॉर्मेशन का फेज़ है, ये थोड़ा परेशान करेगा। तो 14 तारीख और उसके आने वाले कुछ दिन मेष के लिए थोड़े से कष्टकारी रहेंगे, थोड़े से परेशान करने वाले रहेंगे। तो थोड़ा सा अपने मानसिक सेहत का ध्यान अवश्य दीजिएगा। इन्वेस्टमेंट नहीं करनी, अपनी सेहत का बहुत ध्यान दीजिए, फिजिकल मेंटल दोनों का, और उसको ठीक करने की कोशिश कीजिए। जहाँ तक करियर की बात है, आ, कम बोलिएगा, जितना कम बोलेंगे उतना अच्छा रहेगा। बिजनेस सेम चीज़, कम्युनिकेशन कम रखनी है, सीमित रखनी है, अच्छा रहेगा। लव लाइफ, एक मौका मिल सकता है चीज़ों को ठीक करने का। वैवाहिक जीवन, बहुत अनप्रैक्टिकलिटी आ रही है, चीज़ों को वास्तव वास्तविक स्वरूप से लेकर आगे बढ़ें। जहाँ तक सेहत की बात है, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका छठा स्थान अत्यंत बली है, तो ये फ्रस्ट्रेशन में और इजाफा करेगा। उपाय ये है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है <clears throat> साठ प्रतिशत। वृषभ, आज का दिन आपके लिए वैसे तो ठीक है, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट्स हो सकते हैं, वैचारिक मतभेद बहुत हो सकते हैं, इस चीज़ से थोड़ा बचना है। और फ्यूचर प्लानिंग पर आज का दिन दीजिएगा। आने वाले कुछ महीनों में क्या कुछ महत्वपूर्ण, कुछ बहुत बड़ा होने वाला है आपके जीवन में, कोई बड़ा इवेंट है, कुछ महत्वपूर्ण चीज़ है, कुछ नई चीज़ की शुरुआत है, तो उसके बारे में प्लानिंग शुरू कर दीजिए। समय वेस्ट मत कीजिए, अभी से प्लानिंग करेंगे तभी चीज़ें ठीक होंगी। आपसे यही कहूँगा कि थोड़ा अपने घर वालों के समय के साथ समय अवश्य बिताइएगा, क्योंकि एक फैमिली में या फिर कहिए वर्क और पर्सनल लाइफ में एक इम्बैलेंस सा आ गया है। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, ज़्यादा लॉजिकल मत रहिएगा आज। जहाँ तक करियर की बात है, दिन अच्छा है और फाइनेंस फील्ड में है, दिन अच्छा जाएगा। बिजनेस बहुत शुभ दिन है, अचानक से लाभ होगा। लव लाइफ, वाणी में बहुत मधुरता और सौम्यता रखेगा। वैवाहिक जीवन, थोड़ा रियलाइजेशन करना पड़ेगा कि हाँ समय बदल रहा है, समय आगे बढ़ रहा है और आपके लाइफ पार्टनर में भी चेंजेस आ रहे हैं। इस चीज़ को समझते हुए आगे बढ़िए। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, अपने आप को थोड़ा रिलैक्स रखिएगा। सेहत के हिसाब से पेट के रोग और नसों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका पंचम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, थोड़ा सा वैचारिक मतभेद किसी से हो सकते हैं और ओवर थिंकिंग भी थोड़ी ज़्यादा होगी। आपके लिए उपाय ये है कि आपको काली चालीसा, दुर्गा चालीसा एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका ऑरेंज, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। जेमिनाई, मिथुन, आज का दिन बहुत अच्छा है। कुछ कार्य रुक रहे थे, पूरे नहीं हो रहे थे, उनके संबंध में कुछ अच्छी न्यूज़ आ सकती है। अपने आप को समझने का मौका मिलेगा, एनालाइज करने का मौका मिलेगा और कहीं ना कहीं आगे कैसे बढ़ना है उस चीज़ की क्लैरिटी भी आ जाएगी। तो दिन आज का आपके लिए बहुत ही अच्छा दिख रहा है, बहुत शुभ दिख रहा है। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है। जो शाम का समय होगा वो अच्छा नहीं जाएगा, कुछ नकारात्मक चीज़ भी हो सकती है, सेहत भी बिगड़ सकती है और कुछ लोग जानबूझकर तंग भी कर सकते हैं। जहाँ तक करियर की बात है, बहुत शुभ दिन है। कुछ कार्य आपके अटक रहे थे या गलतियाँ हो रही थी, वो चीज़ें ठीक होंगी। बिजनेस, आपसे मैं यही कहूँगा कि थोड़ी क्रिएटिविटी अपने बिजनेस में लाइए। लव लाइफ, कभी-कभी बहुत सच बोलना भी भारी पड़ जाता है। आज का दिन वैसा ही दिख रहा है, थोड़ा सच बोलिएगा लेकिन थोड़ा उसको मॉडरेट करके, थोड़ा शुगर कोट करके। वैवाहिक जीवन, आगे के बारे में विचार कीजिए। अगर शादी हुए हुए कुछ ही टाइम हुआ है तो कैसे आगे बढ़ना है, इस चीज़ पर विचार करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। स्टूडेंट्स, आपका कनेक्शन अपने आप से कहीं खो गया, आप लोगों से इतना इन्फ्लुएंस हो गए हैं कि वो ये कर रहा है, वो ये कर रहा है, उसके कारण आप क्या कर सकते हैं उस पर विचार नहीं कर रहे। इस चीज़ को बहुत सीरियसली लीजिएगा। आगे बढ़ना है तो अपने पॉजिटिव पॉइंट्स ढूंढिए, उस पर काम कीजिए। सेहत थोड़ी बिगड़ सकती है आज, पेट के रोग तंग करेंगे, इन्फेक्शन तंग कर सकते हैं। सर्वाष्टक में आपका चौथा स्थान अत्यंत बली है, तो वैसे ओवरऑल दिन ठीक है। अगर प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे तो कुछ अच्छा हो सकता है, चीज़ें आगे बढ़ सकती हैं। उपाय यह है कि आपको दुर्गा माता की एक बार आरती करनी है। शुभ अंक है नौ, कलर है रेड, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कैंसर, दिन ठीक है लेकिन पुरानी चीज़ों को छोड़कर आगे बढ़ना पड़ेगा। बहुत गिल्ट फीलिंग से गुजर रहे हैं कि मैंने ये तब कर लिया होता तो अच्छा होता, ये तब कर लिया होता तो अच्छा होता। ठीक है, ठीक है, ये हम रेट्रोस्पेक्ट में जब देखते हैं तो हमें लगता है, लेकिन भाग्य बहुत बड़ी चीज़ है। अगर सब हम अपने हिसाब से कर सकते तो बात ही क्या थी, लेकिन नियति बहुत बड़ी चीज़ होती है, भाग्य बहुत बड़ी चीज़ होती है और Jyotish हमें यही बताता है कि जो होना था बहुत हद तक वही होता है। तो अगर कुछ नेगेटिव हुआ था उसके बारे में अब विचार करके कोई फ़ायदा नहीं। जो कर सकते हैं, जिन चीज़ों को कंट्रोल कर सकते हैं, जो डिसीजन बदल सकते हैं, वो करके उन चीज़ों पर काम करके आगे बढ़ने का प्रयास कीजिए। दिन आज का वैसे आपका अच्छा ही दिख रहा है, लेकिन ये पुरानी चीज़ों पर अगर गए तो पूरा दिन बर्बाद हो जाएगा। जहाँ तक इन्वेस्टमेंट की बात है, बिल्कुल मत कीजिएगा। अचानक से यात्रा के योग बन सकते हैं। करियर के हिसाब से एजुकेशन इंडस्ट्री में है लाभ होगा। बिजनेस दिन अच्छा है लेकिन शांति रखिएगा, थोड़ा विचलित हो जाएंगे, कुछ गलत निर्णय ले सकते हैं। लव लाइफ सिंप्लिसिटी बना के रखिएगा, चीज़ों को बहुत एग्जैजरेट नहीं कीजिएगा, चीज़ों को बहुत कॉम्प्लिकेट मत कीजिएगा। आज वैवाहिक जीवन प्लानिंग पर काम कीजिए, आगे कैसे बढ़ना है दोनों को, इस पर काम कीजिए। स्टूडेंट्स, बहुत जल्दबाजी दिख रही है आज, थोड़ा धैर्य रखिएगा। सेहत, पेट के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका तीसरा भाव अत्यंत बली है, तो आगे बढ़ने का दिन है पुरानी चीज़ों को छोड़कर। आपके लिए उपाय यह है कि काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत सत्तर प्रतिशत। लियो सिंह, थोड़ा कंफ्यूज रहेंगे। दिन अच्छा है लेकिन कंफ्यूजन बहुत रहेगी। कंफ्यूजन इसलिए रहेगी क्योंकि चीज़ें बहुत बदल रही हैं, तेज़ रफ्तार से बदल रही हैं, तो इसलिए थोड़ा धैर्य बनाकर अपने ऊपर विश्वास रखकर चीज़ों को आगे बढ़ाने का प्रयास कीजिए। आपसे मैं एक ही चीज़ कहूँगा कि कुछ भी एक्सट्रीम में जाकर मत किया कीजिए। प्यार करते हैं तो एक्सट्रीम में, नफ़रत करते हैं तो एक्सट्रीम में। आज का समय ये है कि हर चीज़ बैलेंस वे में करनी चाहिए। प्यार हो, नफ़रत हो, कुछ भी हो, तो थोड़ा सा अपने जीवन में मॉडरेशन ले आइए, थोड़ा सा अपने जीवन में एक्सट्रीम में जाना बंद कीजिए। और ये आजकल बहुत ज़्यादा हो रहा है। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, किसी पर्टिकुलर चीज़ पर बहुत मेहनत कर रहे थे उसके संबंध में अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। करियर के हिसाब से दिन अच्छा है, कार्य बन सकते हैं, अच्छा दिन जाएगा। बिजनेस, यहाँ पर अनिश्चितता रहेगी, पैसा आ सकता है अचानक से लेकिन लॉस भी हो सकते हैं, तो दिन अनिश्चितता लेकर आ रहा है। लव लाइफ, लव लाइफ आज की अच्छी दिख रही है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। जहाँ तक वैवाहिक जीवन की बात है, प्लानिंग के लिए बहुत अच्छा दिन है, स्पेशली अगर आप फैमिली प्लानिंग के बारे में विचार कर रहे हैं तो कैसे आगे बढ़ें, क्या-क्या फाइनेंशियल इम्प्लीकेशंस हैं, इन सब पर बात कर सकते हैं आज। स्टूडेंट्स, आपकी ऊर्जा बहुत खंडित हो रही है, इधर उधर भाग रही है ऊर्जा, ऊर्जा अगर स्टूडेंट्स के समय में, जब आप स्टूडेंट हैं उस टाइम पे आपने नहीं कंट्रोल करी तो थोड़ा उसका नुकसान हो सकता है। तो अपनी ऊर्जा को सही डायरेक्शन में लगाएं। सेहत, नसों के रोग, सर्वाष्टक आपका धन स्थान बली है तो धन के संबंध में अच्छा हो सकता है। उपाय यह है कि आपको काली चालीसा, दुर्गा चालीसा एक एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है तीन, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। कन्या वर्गो, बहुत अच्छा दिन है आज। आज बहुत एक्शन ओरिएंटेड रहेंगे, कार्य आपके बनेंगे, शुभता दिख रही है, शांत एक पूरे स्वभाव से आगे बढ़ेंगे। आज फोकस भी आपका बहुत अच्छा रहेगा और पूरा दिन एक सकारात्मक ऊर्जा आपकी साथ चलेगी। इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, इच्छाएं पूरी होंगी, लेकिन इच्छाएं बढ़ेंगी भी शाम के समय, तो थोड़ी अपनी इच्छाओं पर, अपनी वासनाओं पर कंट्रोल रखिएगा। जहाँ तक करियर की बात है, कॉम्पिटिटिव दिन रहेगा लेकिन दिन अच्छा रहेगा। बिजनेस, कोई आपका सरकारी कार्य अटक रहा था पूरा हो सकता है। लव लाइफ, बंधन सा लगने लगा है रिलेशनशिप, और अगर ऐसा हो रहा है तो कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आ रही है, क्योंकि रिलेशनशिप अगर बंधन सा लगने लग जाता है यानी कि बहुत चीज़ें खराब हैं। वैवाहिक जीवन ये अच्छा नहीं दिख रहा आज का दिन, प्रॉब्लम हो सकती है, लड़ाई झगड़े हो सकते हैं, इन लॉज के कारण झगड़े हो सकते हैं। स्टूडेंट्स बहुत कुछ करना चाह रहे हैं लेकिन कर कुछ नहीं पा रहे। कारण क्या है कि आप क्योंकि इतनी सारी चीज़ें एक साथ करने जा रहे हैं या करना चाह रहे हैं, इसलिए फोकस आपका ख़राब हो जाता है। पहले प्लानिंग कर लीजिए क्या क्या वास्तविकता में कर सकते हैं। सेहत के हिसाब से पेट के रोग सर्वाष्टक में आपका प्रथम स्थानीय बलि है, तो इसलिए दिन आज का अच्छा ही जाएगा। उपाय यह है कि आपको काली माता की एक बार आरती करनी है और उनको किसी भी मिष्ठान का भोग लगाना है। शुभ अंक है आपका आठ, कलर है आपका ग्रीन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। तुला लिब्रा, दिन आज का आपके लिए वैसे ठीक ही दिख रहा है। बस एक ही चीज़ आपसे कहूँगा कि अपने पर्सनल लाइफ पर भी ध्यान दीजिए, इमोशनल लाइफ पर भी ध्यान दीजिए। आज थोड़ा सच बोलना भारी पड़ सकता है। दिन वैसे सकारात्मकता भी आपके लिए लेके आ रहा है, स्पेशली अगर आप विदेश में काम करते हैं या विदेश जाना चाहते हैं, कुछ ना कुछ अच्छा हो सकता है। लेकिन थोड़ा अपने पर्सनल हेल्थ पर भी, अपने इमोशनल हेल्थ पर भी, पर्सनल लाइफ पर भी ध्यान दीजिए। आज अचानक से कहीं से कुछ बहुत अच्छी न्यूज़ आपके लिए आ सकती है। दिन बहुत बुरा नहीं दिख रहा, लेकिन फिर भी जो चीज़ें मैंने शुरू में कही उनका ध्यान दीजिएगा। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, वाणी पर कंट्रोल रखिएगा। करियर के हिसाब से आ, बहुत प्रोफेशनल आज रहना पड़ेगा, हमेशा ही रहना चाहिए, लेकिन कभी-कभी हंसी मजाक चल जाता है, लेकिन आज बहुत प्रोफेशनल रहिएगा। बिजनेस, जो कार्य अटक रहे थे, समझ नहीं आ रहा था कैसे पूरे होंगे, उनका आज कुछ ना कुछ उपाय मिल सकता है। लव लाइफ, ईगो क्लैशेस हो रहे हैं, आज भी हो सकते हैं, इस पर काम कीजिएगा। ये ईगो क्लैशेस जो होते हैं बड़े बड़े संबंधों को ख़राब कर देते हैं, तो इस पर काम कीजिए। वैवाहिक जीवन, अपने लाइफ पार्टनर के बारे में और समझने का प्रयास कीजिए, उनके बारे में और सीखने का प्रयास कीजिए। आज स्टूडेंट्स, कोई कार्य आपका अटक रहा था या कोई प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रही थी, उसके संबंध में आज का दिन अच्छा है। सेहत, गले के रोग और आंखों के रोग बहुत तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका बारहवां स्थान अत्यंत बली है तो सेहत का तो ध्यान देना ही पड़ेगा और खर्चे भी थोड़े बढ़ेंगे। उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का एक बार पाठ करना है। शुभ अंक है पाँच, कलर है आपका व्हाइट, भाग्य प्रतिशत है साठ प्रतिशत। स्कॉर्पियो वृश्चिक, आज का दिन आपके लिए वैसे तो ठीक ही दिख रहा है, बस थोड़ा सा अपनी वाणी में सौम्यता रखिएगा क्योंकि व्यंग्यात्मक कभी कभी हो जाते हैं वृश्चिक वाले। मैं ये नहीं कह रहा कि जानबूझकर या किसी को ठेस पहुंचाने के लिए, लेकिन एक स्वभाव है, कभी कभी व्यंग्यात्मक हो जाते हैं और लॉजिकल बहुत होते हैं, तो कभी कभी लोगों को चुभती भी है इनकी बातें, क्योंकि कई लोग जब बहस करते हैं तो लॉजिक हैंडल नहीं कर सकते अगर आप कुछ उनको लॉजिकल बोलेंगे तो। तो आज का दिन अपनी वाणी पर थोड़ा ध्यान दीजिएगा, व्यंग्यात्मक कमेंट्स थोड़ा आज के लिए बचा के रखिएगा, आज मतलब कि नहीं बोलने वो। दिन वैसे अच्छा है, कुछ ना कुछ लाभ आपको प्राप्त हो सकता है, बैलेंस रहेगा दिन में, इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं और कोई अच्छी न्यूज़ भी आ सकती है। करियर, अगर आप फाइनेंस फील्ड में है लाभ होगा। बिजनेस, बिजनेस में भी आज का दिन बहुत अच्छा है, एजुकेशन संबंधित बिजनेस है लाभ होगा। लव लाइफ, शॉर्टकट्स बहुत ले रहे हैं कि ये कर लेंगे वो कर लेंगे, और प्लानिंग तो बहुत करते हैं लेकिन अपने पार्टनर को समय नहीं दे पाते, कमिटमेंट कर देते हैं। तो ये शॉर्टकट्स लेना, ये फेक कमिटमेंट्स करना थोड़ा बंद कीजिए, इसके कारण प्रॉब्लम बढ़ेगी। वैवाहिक जीवन, गलतियां अगर कुछ हुई हैं, कुछ प्रॉब्लम हुई है तो उनको एक्सेप्ट कीजिए और चीज़ों को ठीक कीजिए। जब एक्सेप्टेंस होगी तभी चीज़ें ठीक होंगी। स्टूडेंट्स, बहुत अच्छा दिन है आज का, लेकिन पेशेंस रखिएगा। सेहत, गले के रोग और थायराइड की प्रॉब्लम में दिक्कत बढ़ेगी। सर्वाष्टक में आपका लाभ स्थान बली है तो दिन बता ही रहा है कि लाभपूर्ण रहेगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका छः, कलर है गोल्डन, भाग्य प्रतिशत है अस्सी प्रतिशत। धनु सेजिटेरियस, अच्छा दिन है आज का, आ, लेकिन एंग्जाइटी बहुत रहेगी। वैसे भी धनु में होती है, मैं कई बार बता चुका हूँ, कभी कभी वो दिन बहुत आ, तंग करते हैं, एंग्जाइटी इतनी इनकी हो जाती है कि ये खुद परेशान हो जाते हैं। कारण क्या है कि चौदह तारीख का ये राशिफल है और चौदह तारीख को ग्रहण योग बन रहा है। ग्रहण नहीं लग रहा, लेकिन ग्रहण तो बीस तारीख को लगेगा, लेकिन ग्रहण योग बन रहा है क्योंकि सूर्य और राहु साथ में आ रहे हैं और क्योंकि वो आपका त्रिकोण स्थान बन जाता है तो एंग्जाइटी थोड़ी बढ़ेगी। तो थोड़ा सा अपने ऊपर धैर्य रखिएगा, आज एंग्जाइटी का लेवल बहुत ज़्यादा हो सकता है। लेकिन ये भाग्यशाली भी अचानक से आपके हो सकता है। कुछ कार्य जो अटक रहे थे, सरकारी कार्य स्पेशली, वो अचानक से आपके पूरे हो सकते हैं। एक ही चीज़ आपसे कहूँगा कि आज थोड़ा आत्ममंथन भी कीजिएगा, आज थोड़ा अपने ऊपर धैर्य रखिएगा। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, आ, किसी को भी खुश करने के लिए कोई फेक कमिटमेंट, फॉल्स कमिटमेंट मत कीजिएगा। करियर के हिसाब से आज का दिन अच्छा ही दिख रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही, बल्कि भाग्य का साथ मिलेगा कार्य क्षेत्र में। बिजनेस, अगर बिजनेस में महत्वपूर्ण चेंजेस लाने के बारे में विचार कर रहे थे तो आज का दिन अच्छा है। लव लाइफ, पेशेंस रखिएगा, दिन बुरा नहीं है लेकिन पेशेंस नहीं होगी दोनों ही साइड से, और जब ऐसा होता है प्रॉब्लम बढ़ती है। वैवाहिक जीवन, सेम चीज़ कहूँगा, थोड़ी अनिश्चितता रहेगी आज। स्टूडेंट्स, आप बहुत जगह पे भाग रहे हैं, मतलब कि आपका मन बहुत जगहों पे भाग रहा है, इसके कारण जो कर सकते हैं वो नहीं अचीव कर पा रहे। छोटे छोटे टारगेट्स रखिए कि ये करना है, आज ये करना है, परसों ये करना है, इस हफ्ते में ये करना है। जितना अपने जीवन को सरल कर लेंगे उतना अच्छा रहेगा। सेहत के हिसाब से हृदय संबंधित रोग तंग करेंगे। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका दसवां स्थान अत्यंत बली है, तो ठीक है, आज का दिन काफ़ी बिजी जाएगा लेकिन अच्छा जाएगा। आपके लिए उपाय यह है कि आपको दुर्गा चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका पिंक, भाग्य प्रतिशत है सत्तर प्रतिशत। कौन मकर, दिन बहुत शुभ है लेकिन कंपैरिजन मत कीजिएगा। ऐसा लग रहा है कि अपने जीवन को दूसरों से कंपेयर करना शुरू कर देंगे और उसके कारण जो अच्छा दिन दिख रहा है उसका लाभ नहीं उठा पाएंगे। आज इच्छाएं भी अचानक से बढ़ेंगी और इच्छाएं पूरी भी हो सकती है कोई, लेकिन कंपेयर मत कीजिएगा। देखिए, कंपैरिजन करके हमें दो ही चीज़ें प्राप्त होंगी, या तो ईगो बढ़ जाएगा किसी से देख के कि हम बहुत अच्छे हैं, या फिर आप दुखी फील करना शुरू कर देंगे हमारे पास कुछ भी नहीं है, उनके पास बहुत कुछ है। कंपेयर मत कीजिए, हर व्यक्ति का जीवन अलग होता है, अलग सर्कमस्टांसेस होते हैं, अलग चैलेंजेस होते हैं, तो आज के दिन को कंपेयर मत कीजिएगा। इन्फ्लुएंस होना, किसी से किसी से प्रभावित होना अलग चीज़ होती है, कंपेयर होना, कंपेयर करना अलग चीज़ होती है। दिन लेकिन आज का बहुत अच्छा। अगर विदेश जाना चाहते थे, चीज़ें आगे बढ़ेंगी, इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। इमोशनल सेहत पर ध्यान दीजिएगा। करियर के हिसाब से ओवर थिंकिंग बहुत तंग करेगी कार्य क्षेत्र में। दिन अच्छा है। बिजनेस, पैसा अच्छा आ सकता है, अचानक से पैसा आ सकता है। अगर आप टूरिज्म इंडस्ट्री से हैं लाभ होगा। लव लाइफ, मन की बातें कहीं ना कहीं समझ नहीं पा रहे, दोनों ही साइड से ये हो रहा है। ऐसा क्यों हो रहा है, उस चीज़ की जड़ पर जाइए। वैवाहिक जीवन, पेशेंस रखनी पड़ेगी, धैर्य दिखाना पड़ेगा। दिन अच्छा है लेकिन पेशेंस नहीं रही तो प्रॉब्लम बढ़ेगी। जहाँ तक स्टूडेंट्स की बात है, कॉन्फिडेंस पर काम कीजिए। कॉन्फिडेंस ना होने के कारण अच्छी अच्छी अपॉर्चुनिटी हाथ से निकल जाती है। सेहत, वाटर रिटेंशन तंग कर सकता है। जहाँ तक सर्वाष्टक की बात है, आपका भाग्य स्थान अत्यंत बली है, तो दिन तो भाग्यशाली दिख ही रहा है। आपके लिए उपाय यह है कि आपको काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है नौ, कलर है ब्लू, भाग्य प्रतिशत अस्सी प्रतिशत। कुंभ, एक्वेरियस, शांति बना के रखिएगा, जजमेंटल कमेंट्स मत कीजिएगा, ये दोनों ही चीज़ें परेशान करेंगी। कुछ कानूनी कार्य अटक रहे हैं उनको जल्दी से जल्दी पूरा कर लीजिए, वरना प्रॉब्लम और आएगी। एक ही चीज़ आपसे कहूँगा कि थोड़ा फोकस बढ़ाइए। अच्छी अच्छी चीज़ें हाथ से निकल जाती हैं क्योंकि सही टाइम पर फोकस नहीं होता। आज अपने मानसिक सेहत का आपको बहुत ध्यान देना है। इन्वेस्टमेंट करी जा सकती है, कोई बुरा दिन नहीं है उसके लिए। हाँ, आ, किसी बड़ी चीज़ पर काम कर रहे हैं, कोई बड़ा प्रोजेक्ट है आपके पास, पर्सनल लाइफ हो, प्रोफेशनल लाइफ हो, उसके संबंध में कोई अच्छी न्यूज़ आ सकती है। करियर, अपने कलीग्स के साथ संबंधों पर थोड़ा काम कीजिए और ऑफिस पॉलिटिक्स से भी बचिए, और सबसे बड़ी बात ऑफिस गॉसिप से बचिए। जो अभी आप ऑफिस गॉसिप में लिप्त हैं, कहीं ना कहीं ये चीज़ आगे चलकर आपको ही तंग करेंगी। बिजनेस के हिसाब से ऑर्गेनाइज हो जाइए, दिन अच्छा है। लव लाइफ, ओपननेस नहीं है, इसके कारण रिलेशनशिप जिस स्तर पर पहुंच सकता है नहीं पहुंच पा रहा। वैवाहिक जीवन अच्छा है, एक बैलेंस दिख रहा है आज। स्टूडेंट्स, कुछ नया सीखने का भी प्रयास कीजिए। सेहत, पेट के रोग तंग करेंगे, टांगों के या फिर लोअर बॉडी में कोई प्रॉब्लम हो सकती है। सर्वाष्टक में आपका <clears throat> अष्टम भाव अत्यंत बली है, तो बता रहा है कि दिन थोड़ा अनिश्चितता लेकर आएगा। उपाय यह है कि काली चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है चार, कलर है आपका येलो, भाग्य प्रतिशत है पैंसठ प्रतिशत। पाइसिस मीन अच्छा दिन है। आज अपने टैलेंट को जान पाएंगे, टैलेंट पर काम कर पाएंगे, टैलेंट को समझने के लिए, उसको और निखारने के लिए, अपनी हॉबीज़ पर काम करने के लिए बहुत अच्छा दिन है। मैं कई बार बता चुका हूँ, आज भी बताऊँगा कि जो द्विस्वभाव की राशियाँ होती हैं तीन छः नौ बारह, इनको कभी भी अपनी क्रिएटिविटी को नहीं छोड़ना चाहिए, क्योंकि वो अगर इन्होंने छोड़ दी, अपनी हॉबीज़ को छोड़ दिया, तो इनका जीवन बहुत नीरस हो जाता है और इन लोगों को नीरस जीवन या फिर या फिर कहिए सेम सी चीज़ें पसंद नहीं आती, क्योंकि दो द्विस्वभाव राशि है, ये किसी भी चीज़ से बहुत जल्दी बोर हो जाते हैं, इसलिए इनके जीवन में क्रिएटिव तत्व होना ही चाहिए। तो अपनी क्रिएटिव ऊर्जा को यूज़ कीजिए, उसको इस्तेमाल कीजिए। जो भी आपकी हॉबी है, खाना बनाना है, गाना गाना है, म्यूज़िक है, कुछ भी है, उसको आज दोबारा से टच कीजिएगा। जब हम थोड़ा बड़े हो जाते हैं तो अपनी हॉबीज़ भूल जाते हैं, लेकिन समय समय पर उन चीज़ों पर जाना चाहिए। दिन अच्छा है, कुछ प्रॉब्लम आ रही थी उसका सॉल्यूशन मिल सकता है, धन के हिसाब से दिन अच्छा दिख रहा है और सेहत पर भी ऐसा लग रहा है कि थोड़ा सा आप काम करना चाह रहे हैं, उसके संबंध में भी चीज़ें आगे बढ़ेंगी। इन्वेस्टमेंट इन्वेस्टमेंट मत कीजिएगा, उसके लिए आज का दिन अच्छा नहीं। इंट्यूशन लेकिन बहुत अच्छी रहेगी। करियर करियर में भी दिन अच्छा ही है, लेकिन ध्यान बस ये देना है आपको कि बहुत जल्दी भरोसा कर लेते हैं अपने कलीग्स पर स्पेशली, और फिर वहाँ से डिसअपॉइंट होते हैं। ज़्यादा भरोसा मत कीजिए। बिजनेस दिन अच्छा है, पैसा आएगा, लेकिन ऑर्गेनाइज नहीं दिख रहे आप, इसके कारण जो अचीव कर सकते हैं अपने बिजनेस में वो नहीं कर पा रहे। लव लाइफ, लव लाइफ अच्छी है, कोई प्रॉब्लम नहीं दिख रही। वैवाहिक जीवन, ट्रस्ट फैक्टर थोड़ा तंग करेगा, ट्रस्ट इश्यूज आ रहे हैं। स्टूडेंट्स अत्यंत शुभ दिन है, भाग्य का साथ मिलेगा, कार्य पूर्ण होंगे। सेहत के हिसाब से आंखों के रोग तंग करेंगे। सर्वाष्टक में आपका सप्तम भाव अत्यंत बली है, तो ठीक है, एक जो डिसऑर्गेनाइज से हो गए थे पिछले दो तीन दिनों से, आज चीज़ें ठीक होती हुई दिख रही हैं। आपके लिए उपाय यह है कि आपको लक्ष्मी चालीसा का दो बार पाठ करना है। शुभ अंक है आपका तीन, कलर है आपका ब्लैक, भाग्य प्रतिशत है पचहत्तर प्रतिशत। तो ये था चौदह अप्रैल का Rashifal. चैनल पे नए हैं सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, तब तक के लिए ओम नमः।